प्रोजेक्ट पर ही डिस्कस होता है कि क्या क्या आपको प्रॉब्लम्स आई, आपने कैसे फेस किया, अगर ज़्यादा ट्रैफिक आ जाता है तो आप क्या करते हैं। लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम है या टू do list है, ऑलमोस्ट हम सभी रिज्यूमेज में ये सारी चीज़ें देखते हैं। जैसे गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, ऊबर ऐसी कंपनीज में जो ऑलरेडी काम कर रहे हैं उनके आप लिंक्डइन प्रोफाइल पर जाइए और देखिए कि उन्होंने किस टाइप के प्रोजेक्ट्स पर काम किया है। Hi everyone, I am Naman Gupta, final year undergraduate at NSIT Delhi and upcoming SDE at Microsoft. This video would be about web development projects. सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कि हम प्रोजेक्ट्स क्यों बनाते हैं, आफ्टर that उनके हम आइडियाज़ कहाँ से लेकर आ सकते हैं, and after that we would be moving on 5 unique ideas जो कि आप लोग बनाकर उनको डिप्लॉय करके रियल लाइफ में भी यूज़ में ले सकते हैं। So let us get started. Before that, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे then do like and share this video, and also if you are having any unique idea about projects then do comment down. तो सबसे पहले आते हैं कि हम प्रोजेक्ट्स क्यों बनाते हैं। तो उसका सबसे पहला रीज़न हो सकता है कि उस स्किल को सीखने के लिए, या फिर आप अपने रिज्यूमे में डालने के लिए बना सकते हैं। जनरली ये दो रीजंस ही होते हैं। इसके अलावा अगर आप फ्रीलांसर हैं तो आप बना सकते हैं, या फिर अगर आपका कोई स्टार्टअप आइडिया है तो आप उसके लिए वर्क कर रहे हैं। यही कुछ रीजंस होते हैं जिस वजह से आप प्रोजेक्ट बनाते हैं। अब अगर सबसे पहले देखें कि स्किल्स जब इम्प्रूव करने के लिए आपको बनाना होता है, जब आप अपनी स्किल वो सीख रहे हैं तो उस टाइम अगर आप कोई बना बनाई चीज़ भी, कोई वेबसाइट है जो ऑलरेडी बनी हुई है, इम्प्लीमेंटेड है, तो आप उसको भी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि उस टाइम आपका मेन मोटिव जो है वो स्किल सीखने के लिए होता है। बट अगर हम वही बात करें रिज्यूमे में डालने के लिए, तो रिज्यूमे में कोई भी चीज़ अगर पहले से बनी हुई है या काफ़ी लोग उसको ऑलरेडी इम्प्लीमेंट कर चुके हैं, वो कोई पॉइंट नहीं होता उस चीज़ को डालने के लिए। फॉर एग्जांपल, अब लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम है या टू do list है, ऑलमोस्ट हम सभी रिज्यूमेज में ये सारी चीज़ें देखते हैं, पर इनका मुझे नहीं लगता कि कोई भी बेनिफिट होता है, क्योंकि इंटरव्यूअर भी जो आपका इंटरव्यू ले रहा है वो देख देख के इन सेम चीज़ों को पक चुका होता है। तो वो काफ़ी ज़्यादा बेटर रहेगा अगर आप कोई यूनिक चीज़ इंप्लीमेंट करें। अब अगर आप लोग यूनिक चीज़ भी इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते हैं तो उसके अलावा उसमें आप क्या करेंगे? फॉर एग्जांपल, आप किसी का क्लोन ही बनाना चाह रहे हैं। अब मैंने फेसबुक उठाया और फेसबुक क्लोन बनाया, तो उसमें भी आप लोग ये चीज़ कर सकते हैं कि कोई आप नया फीचर ऐड कीजिए उसके अंदर एंड रिज्यूमे में स्पेसिफिकली मेंशन कीजिए कि मैंने ये क्लोन बनाया है एंड मैंने उसमें एक ये नया फीचर ऐड किया है एंड इसके ये ये बेनिफिट्स होंगे। वो जो है फिर काफ़ी अच्छा लगता है कि कोई बनी बनाई चीज़ में भी आप कितने अच्छे और यूनिक आइडियाज़ लेकर आ सकते हैं।
उसके अलावा दूसरा है कि आप जो ऑलरेडी चीज़ें बनी हुई है उसी को चेंज करके, मॉडिफाई करके आप सोचिए कि क्या उसमें उसी तरह की और चीज़ें बन सकती है एंड उसको इम्प्लीमेंट कीजिए। या फिर तीसरा ऑप्शन है कि जो ऑलरेडी इस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, अच्छी अच्छी कंपनीज जैसे गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, ऊबर, ऐसी कंपनीज में जो ऑलरेडी काम कर रहे हैं उनके आप लिंक्डइन प्रोफाइल पर जाइए और देखिए कि उन्होंने किस टाइप के प्रोजेक्ट्स पर काम किया है। आप ऐसे 8-10 आइडियाज़ एक्यूमुलेट कर लीजिए अपने पास और उनको मिक्स करके आप कुछ अपने लिए 2 या 3 अच्छे आइडियाज़ चूज़ कर सकते हैं। तो ये कुछ ऑप्शंस हैं जहां से आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से आइडियाज़ पे आपको वर्क करना है। और एक चीज़ और है रेज्यूमे के पॉइंट ऑफ व्यू से कि अगर कोई भी एक भी ऐसा प्रोजेक्ट होगा ना अगर आपके रेज्यूमे में जो ऑलरेडी डिप्लॉयड है और रियल यूजर्स उनको यूज़ कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल आपने कोई वेबसाइट बनाई है जिसपे रियल यूजर्स का ट्रैफिक है वो भी काफ़ी ज़्यादा, तो उसको आप अगर रेज्यूमे में डालते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा वेटेज डालता है और उसी में आपका फिर पूरा जो वो इंटरव्यू होता है, मतलब काफ़ी हद तक जो प्रोजेक्ट सेक्शन वाला होता है वो उसी पर्टिकुलर प्रोजेक्ट पर ही डिस्कस होता है कि क्या क्या आपको प्रॉब्लम्स आई, आपने कैसे फेस किया, अगर ज़्यादा ट्रैफिक आ जाता है तो आप क्या करते हैं, एंड वो यही सारी चीज़ों के बारे में डिस्कशन होता है। एंड जो कि आपने खुद बना रखा होता है तो फिर वो डिस्कशन काफ़ी ही अच्छा जाता है। तो चलिए अब हम एक एक करके 5 यूनिक आइडियाज़ जो मैं आप लोगों को देना चाहूँगा उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो जो प्रोजेक्ट आइडिया 1 है वो मैंने अभी हम लोग जो ओला, उबर ऐसी जो कैब बुकिंग जो ऐप्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा यूज़ में है। हम लोग कहीं भी जाना हो तो हम जनरली यहीं से कैब बुक करते हैं। तो कुछ इसी टाइप का हम लोग हॉकर्स के लिए जो फेरी वाले होते हैं उनके लिए भी बना सकते हैं। वो क्या है, फॉर एग्जाम्पल जो वेजिटेबल सेलर्स हैं हम उनके लिए एक वेबसाइट बना सकते हैं एंड हम उनको रजिस्टर करेंगे। अब आपको घर बैठे बैठे कोई भी वेजिटेबल मंगानी है या ऐसा कुछ भी करना है तो आप उनकी लोकेशन देख सकते हैं। आपके पास दोनों ऑप्शन होंगे, या तो आप उन्हें अपनी लोकेलिटी में बुला सकते हैं या फिर आप खुद उनके पास जा सकते हैं। और सिर्फ वेजिटेबल सेलर्स नहीं, इस तरह का कोई भी जो फेरी वाले होते हैं उनको आप हर टाइप का कोई, जैसे आपको अपना भंगार सेल करना है या ऐसा कुछ भी काम करना है तो उन सभी लोगों को हम रजिस्टर कर सकते हैं एंड इस वेबसाइट को हम यूज़ कर सकते हैं। इसमें हम उन वेंडर्स के लिए भी एक चीज़ ऐड कर सकते हैं कि वेंडिंग जोन कौन सा है एंड नॉन वेंडिंग जोन कौन सा है, तो वो उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो ये प्रोजेक्ट आइडिया 1 था जो मैंने ओला, उबर ऐसी ऐप से सोचा है। Now project idea 2 क्या हो सकता है, तो उसमें है कि जैसे हमने जोमैटो, स्विगी ऐसी ऐप्स हैं जिससे हम फूड ऑर्डर कर सकते हैं रेस्टोरेंट से और अलग अलग जगह से, तो इसी टाइप का हम कुछ टिफिन सर्विस जो होती है उसके लिए भी कर सकते हैं कि अगर हमें जो डब्बा सर्विस वाले होते हैं उनको हम रजिस्टर करें एंड हम लोग 1 डे के लिए या कुछ डे की कॉन्टिन्यूसली बुकिंग ऑलरेडी करके रख दे यूज़र, या 1 मंथ के लिए इस तरह से बुकिंग कर सकते हैं एंड उनके जो पीजी है, हॉस्टल है या जहाँ भी उन्हें डिलीवरी चाहिए वहाँ पर वो डिलीवरी ले सकते हैं। अब इसी में आप अपने अकॉर्डिंग काफ़ी अलग अलग फीचर्स ऐड कर सकते हैं। स्टार्ट में जैसे जोमैटो स्विगी देता था वैसे ही आप कुछ डिस्काउंट्स दे सकते हैं कि अगर आप 1 मंथ की यहाँ से टिफिन सर्विस बुक करते हैं तो आपको इतना डिस्काउंट मिलेगा। और उसके अलावा काफ़ी सारे फीचर्स ऐड कर सकते हैं ताकि जो आपकी ये वेबसाइट हो वो काफ़ी ज़्यादा स्केल अप हो। पर ऑफकोर्स आपको मार्केटिंग काफ़ी ज़्यादा करनी पड़ेगी अगर आप ऐसा कुछ भी बनाने की सोच रहे हैं तो। जो थर्ड आइडिया है वो मेरा अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट ऐसी वेबसाइट से आया है। अब कुछ लोग जो होते हैं वो कंफर्टेबल नहीं होते हैं कि ऑनलाइन वो कोई भी सामान मंगाए, उनको ज़्यादा कंफर्ट लगता है अगर अपने आसपास की जो शॉप्स हैं उन्हीं से सामान लें। तो हम एक ऐसा लोकल शॉप्स के लिए भी एक वेबसाइट बना सकते हैं जिसमें उस किसी भी यूज़र के लिए उस पर्टिकुलर एरिया की जितनी लोकल शॉप्स हैं हम उन सभी शॉप्स को उस पर रजिस्टर करें और उनके सभी प्रोडक्ट डालें। अब उसमें हम दोनों ऑप्शन कर सकते हैं, टेक अवे का भी और डिलीवरी का भी। अगर किसी को अपने घर बैठे बैठे उन शॉप से सामान मंगाना है तो हम वो भी ऐड कर सकते हैं। उसमें या तो हम अपने डिलीवरी पर्सन्स डाल सकते हैं या फिर हम उन शॉप ओनर से बात कर सकते हैं कि अगर आपके पास कोई पर्सन हो जो डिलीवरी कर दे तो वो और ज़्यादा बेटर होगा। और दूसरा ऑप्शन है टेक अवे का भी कि भाई आप लोग बस बुक कर दो, पे कर दो एंड जाके उस शॉप से ले आओ। एंड इसके अलावा हम साथ में यूज़र्स के लिए ये भी बेनिफिट रहेगा कि अपनी उनको बार बार मार्केट जाके देखना नहीं पड़ेगा कि कोई सामान आया है या नहीं आया है। वो घर बैठे बैठे ही चेक कर सकते हैं कि उस पर्टिकुलर शॉप पर क्या क्या सामान अवेलेबल है और क्या नहीं है। फोर्थ आइडिया जो है, अभी ऑलमोस्ट सारी ही चीज़ें कोरोना की वजह से ऑनलाइन चल रही है, बट अब अगर हम देखें कोई छोटी छोटी बर्थडे पार्टीज़ या ऐसे इवेंट्स जो होते हैं वो जनरली नहीं हो रहे हैं, तो उनको भी हम एक वर्चुअल एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म बना सकते हैं जिसमें ऐसे छोटे छोटे इवेंट्स हम ऑर्गेनाइज करा सकें। कोई भी यूज़र अपनी बर्थडे पार्टी हो या कोई सेलिब्रेशन पार्टी हो उसको ऑर्गेनाइज कराना चाहता हो तो कुछ उसी टाइप का हम एक वेबसाइट बना सकते हैं और उसमें सभी टाइप के फीचर्स हम ऐड कर सकते हैं। एंड उसके अलावा अगर आपको सपोज में साथ में मैच भी देखना हो या मूवीज़ देखनी हो अपने फ्रेंड्स के साथ, तो ऐसी ही एक वेबसाइट प्लेटफॉर्म भी बना सकते हैं जो कि इस तरह की फैसिलिटीज़ भी प्रोवाइड करे। नाउ जो चार आइडियाज़ मैंने बताए हैं वो प्रोबेबली जितना मुझे लगता है यूनिक है एंड अभी कहीं इम्प्लीमेंटेड नहीं है। फिफ्थ आइडिया जो है वो ऑलरेडी इम्प्लीमेंटेड है, जो कि एक स्प्लिट वाइज ऐप है, पर उसका अभी मैंने काफ़ी ज़्यादा देखा नहीं है। मतलब एक स्प्लिट वाइज के अलावा मैंने और जगह नहीं देखा है जहाँ जो लोगों ने उसको ऑलरेडी डिज़ाइन कर रखा हो। तो उसमें क्या है कि सपोज में आप लोग 5-6 लोग जो दोस्त लोग हो वो ट्रिप पर गए और हर कोई हर जगह तो इक्वल इक्वल पे नहीं करेगा, कोई कभी ज़्यादा कर रहा है, कोई सिर्फ अकेला बंदा कर रहा है, कोई दो कर रहे हैं। तो उस टाइम आप उस ऐप पर अपनी उस वेबसाइट पर ये डाल सकते हैं कि इस बंदे ने इतना पे करा है एंड उसका सब में इतना इतना शेयर है। तो उसके बाद जब आपका ट्रिप एंड होगा तो उसको आप देख सकते हैं कि लास्ट में किसका कितना ड्यू पेंडिंग है, किसी को लेना है किसी को देना है, तो वो ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो ये वैसे ऑलरेडी इंप्लीमेंटेड है, पर इसी में आप अपने अकॉर्डिंग और फीचर्स भी ऐड कर सकते हैं कि कुछ पेटीएम से लिंक्ड हो जाए कि वहीं की वहीं हम पे कर सकें, या कुछ इस टाइप की चीज़ें भी आप ऐड कर सकते हैं। तो ये काफ़ी यूनिक लगेगा एंड काफ़ी अच्छा आइडिया रहेगा। सो ऑन फाइनल नोट, मैंने 5 आइडियाज़ आपको बताए हैं, जिसमें से एक ऑलरेडी इंप्लीमेंटेड है बट उसमें आप अपने कुछ यूनिक आइडियाज़ डाल के उसको और अच्छा कर सकते हैं, और 4 जो है वो ऑलरेडी यूनिक आइडियाज़ हैं, तो आप उसके ऊपर डायरेक्टली भी वर्क कर सकते हैं, या कुछ इसी टाइप से जैसे मैंने सोचे हैं कि ऑलरेडी जो इम्प्लीमेंटेड ऐप्स हैं उसी तरह का हम और किस किस प्रोडक्ट के लिए उनको कर सकते हैं, वो आप सोचकर उन्हीं सबको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। और ये काफ़ी ज़्यादा बेटर रहता है अगर आपका कोई एक प्रोजेक्ट ऐसा हो जो ऑलरेडी डिप्लॉयड हो और उसमें रियल लाइफ यूजर्स भी हो, तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा इम्पैक्ट डालता है आपके रिज्यूमे पे। So that was for this video. Thank you.